जय हिंद। आज हम लोग जानेंगे NCERT 3.1 का क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 4 से, ठीक है, क्योंकि इसके पिछले वीडियो लेक्चर में हमने क्वेश्चन नंबर 3 तक देखा था, ठीक है। हमने आपको पहले ही बताया था कि वीडियो लंबा नहीं हो, इसलिए हम लोग 3-4 क्वेश्चन एक बार में हम लोग एक वीडियो में देखेंगे। 10 से 15 मिनट का वीडियो एक वीडियो होने वाला है, ठीक है। तो आप लोग अगर प्रत्येक वीडियो को देखना चाहते हैं तो प्ले लिस्ट सेशन में जा करके 12th class math में और वहाँ पे आप लोग लाइन वाइज सीरियल से देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 को समझते हैं, ठीक है। बहुत ही आसानी से आप लोग समझ सकते हैं, बस थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है कि construct a two by two matrix और ए बराबर दिया हुआ है A I J whose elements are given by, ठीक है। ध्यान से आप दीजिएगा, देखिएगा, आपको कंस्ट्रक्ट करना है यानी कि रचना करना है एक मैट्रिक्स का जो कि ऑर्डर टू बाई टू का होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो है ए बराबर दिया हुआ है ए आई जे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 जो आपका कह रहा है A I J is equal to दिया हुआ है आई प्लस जे का होल स्क्वायर बाई टू, ठीक है। यहाँ पे क्या है, आपको कंस्ट्रक्ट करना है टू बाई टू का एक मैट्रिक्स कॉन्ट्रैक्ट कंस्ट्रक्ट करना है, ठीक है। और उसका जो मैट्रिक्स ए बराबर दिया हुआ है ए आई जे दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हमको क्या करना है, यहाँ पे हम एक नंबर को बनाते हैं, ठीक है। एक नंबर को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे आंसर लिखेंगे। चलिए हमको क्या करना है, यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करना है, construct a two by two order matrix, ठीक है। ये हमने लिख दिया, ये इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पे देखिए खुद कह रहा है कंस्ट्रक्ट कीजिए एक टू बाई टू ऑर्डर का मैट्रिक्स, ठीक है। तो उसको हमने लिख लिया, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, we know that, ठीक है। We know that हम लोग क्या चीज़ जानते हैं, हम लोग ये जानते हैं कि A I J is equal to अगर टू बाई टू ऑर्डर का मैट्रिक्स लेते हैं तो ये ए वन वन पोजीशन होता है, ये ए वन टू पोजीशन होता है, ये टू वन पोजीशन और ए टू टू पोजीशन होता है, ठीक है। और ये हमारा इसका ऑर्डर यहाँ पे टू बाई टू हम लोग लिखते हैं, ठीक है। ये चीज़ हम ऑलरेडी जानते हैं, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो थोड़ा सा हम आपको यहाँ पे बता दे रहे हैं। देखिए ध्यान से, ये ए आई जे हम लोग मैट्रिक्स को इस रूप में लिखते हैं और ये फर्स्ट जो पोजीशन होता है इसको ए वन वन कहा जाता है, ठीक है। वन वन इसलिए कहा जाता है, हमने आपको इसके पिछले वीडियो लेक्चर में बताया था, जब हम लोग मैट्रिक्स के बारे में डिटेल्स से पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने बताया था ये ए वन वन इसीलिए होता है क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे आपको हम बता देते हैं, आई का मतलब होता है यहाँ पे रो, हमने इस बात को कल भी बताया था इसके पिछले वीडियो लेक्चर में, और इसका मतलब होता है कॉलम, ठीक है। तो देखिए ये आई के जगह पे यहाँ वन है और जे के जगह पे यहाँ पे वन है, यानी कि ये फर्स्ट रो, ये फर्स्ट वाले रो और फर्स्ट वाले कॉलम में ये स्थित है, इसीलिए इसका नाम ए वन वन है।
ये जो है फर्स्ट वाले रो और सेकंड वाले कॉलम में स्थित है, इसलिए इसका नाम ए वन वन टू है, ठीक है। ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम में है तो टू वन इसका नाम है, ठीक है। तो इसका नाम कैसे हम लोग लिखते हैं ये चीज़ आप लोग हंड्रेड परसेंट समझ गए होंगे, ठीक है। सीधा सीधे आपको इतना समझना है कि ये फर्स्ट रो में है, फर्स्ट कॉलम में है, इसलिए इसका नाम ए वन वन है। ये जो है फर्स्ट रो में है, सेकंड कॉलम में है, इसलिए इसका नाम ए वन टू है, ठीक है। ये जो है फर्स्ट सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम में है तो two one A two one नाम है इसका। ये क्या है, सेकंड रो सेकंड कॉलम में है, इसलिए इसका नाम ए टू टू है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए अब हमने यहाँ पे क्या किया, आंसर में कंस्ट्रक्ट करना है टू बाई टू ऑर्डर का एक मैट्रिक्स, हम ये चीज़ हम लोग पहले से जानते हैं, ठीक है। चलिए अब कितना आसानी से बनने वाला है ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन आपका कह रहा है कि ए आई जे के जगह पे ये दिया हुआ है, ठीक है। तो क्या चीज़ दिया हुआ है, चूँकि जो चीज़ दिया है उसको लिख लीजिए। तो यहाँ पे दिया हुआ है A I J is equal to दिया हुआ है आई प्लस जे का होल स्क्वायर और बट्टा में दिया है टू। अब देखिए कैसे हम लोग बनाते हैं। सबसे पहले टू बाई टू का हमको मैट्रिक्स हमको कंस्ट्रक्ट करना है, यानी कि रचना करना है, तो हमको A one one, A one two, A two one और ए टू टू इतना हमको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब निकलेगा कैसे, तो ये निकलेगा इसी से। अब देखिए कैसे निकलेगा। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ए वन वन यहाँ पे फर्स्ट वाला ले करके चलते हैं, यहाँ पे हम लोग ए वन वन, तो जब ए वन वन लेके चलेंगे तो यहाँ पे देखिए आई प्लस जे के जगह पे क्या हो जाएगा, आई के जगह पे वन क्योंकि वन है, और जे के जगह पर भी वन क्योंकि यहाँ पे वन है, और इसका होल स्क्वायर जो हमारा दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया हुआ है, और बट्टा में टू है, इसको हम लोग हल करते हैं, ठीक है। तो वन और वन जोड़िएगा तो टू होगा, और टू का होल स्क्वायर कीजिएगा तो फोर होगा, और नीचे क्या है टू, ये काट के हमारा क्या आया दो। तो यहाँ से हमने ए वन वन ये फर्स्ट वाला निकाल लिया, ठीक है। चलिए अब हमको सेकंड वाला निकालना है, ठीक है। यहाँ बस आप लोग ध्यान से देखते जाइएगा हम क्या कर रहे हैं, ठीक है, आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। अब ए वन टू निकालना है तो यहाँ पे ए वन टू लिखिए, फॉर्मूला मेरा यही है, इसी पे हमको बैठाना है और लिखना है। तो आई के जगह पे क्या है यहाँ पे वन है, प्लस जे के जगह पे क्या है यहाँ पे टू है, वन प्लस टू का होल स्क्वायर और बट्टा में नीचे क्या है टू है। चलिए वन और टू को जोड़िएगा थ्री और थ्री का होल स्क्वायर नाइन और बट्टा में क्या है टू। ए वन टू यहाँ पे भी निकल गया, ध्यान से देखते रहिएगा। अब यहाँ पे ए टू वन निकालना है तो यहाँ पे ए टू वन लिखेंगे। चलिए आई के जगह पे फर्स्ट में क्या है यहाँ पे टू है, तो आई की जगह पे हम लोग टू लिखेंगे, प्लस जे के जगह पे क्या है वन है। चलिए अब इसका क्या है हमारा होल स्क्वायर है और बट्टा में नीचे क्या है टू है।
तो टू और वन थ्री और थ्री का होल स्क्वायर नाइन और बटा टू। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कहाँ से आया है कि सर इस पे बैठा रहे हैं, तो ये आपका यहाँ से आया है, इसी पे हमको कंस्ट्रक्ट करना है टू बाई टू का एक मैट्रिक्स। तो ये हमने यहाँ पे लिखा और यहाँ से हमने ये निकाल रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो चलिए टू बाई टू का हमको निकालना है, इसलिए हम इतना ही का निकालेंगे, ठीक है। चलिए ये भी निकल गया, अब ये लास्ट बच गया ए टू टू। चलिए आई की जगह पे क्या है, टू है, प्लस जे के जगह पे क्या है, यहाँ पे टू है, इसका होल स्क्वायर और बट्टा में नीचे क्या है, टू है, तो टू और टू का फोर और इसका होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह, और नीचे क्या है टू, ये कट के क्या आ गया एट। चलिए अब यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा कि कैसे हमारा A one one, A one two, A two one और ए टू टू निकल गया। अब इसी को हमको ये मैट्रिक्स के अंदर रख देना है, हमारा टू बाई टू का मैट्रिक्स निकल जाएगा। तो चलिए अब हम लोग आते हैं कहाँ से, यहाँ से। तो इसीलिए ए आई जे बराबर आप लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे फर्स्ट में ए वन वन के जगह पे क्या आया था टू, ए वन टू के जगह पे यहाँ पे क्या आया था नाइन बाई टू। चलिए ए टू वन के जगह पे यहाँ पे क्या आया है नाइन बाई टू, और ये टू टू के जगह पे यहाँ पे क्या आया है एट, और ये फाइनली हो गया आपका आंसर। तो यहाँ पे आपने देखा कि कैसे हम लोग टू बाई टू ऑर्डर के मैट्रिक्स को कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, उसका रचना बना रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही आपको सेम ये दो नंबर क्वेश्चन को बनाना है और वैसे ही सेम आपको तीन नंबर क्वेश्चन को भी बनाना है, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल ही आसानी से बना सकते हैं। एक चीज़ माइंड में आप लोग रखिएगा कि आपको पहले ये construct order two by two of matrix लिखना है, उसके बाद we know that लिखना है, उसके बाद इसको सेम यहाँ तक लिखना है और यहाँ के जगह पे हमको इसको उतार देना है, ठीक है। और जब यहाँ पे ए वन वन निकालिएगा तो यहाँ पे वन वन होगा, तो आई के जगह पे वन, जे के जगह पे वन, तो वन वन कट के वन आ गया। फिर ए वन टू निकालिएगा तो आई के जगह पे यहाँ पे वन और टू लिखिएगा कहाँ पे, जे के जगह पे। तो ऐसे करके सेम इसी तकनीक से आप लोग इस क्वेश्चन को और इस क्वेश्चन को आप लोग बना सकते हैं, बिल्कुल ही आसानी से आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। फिर भी अगर कोई डाउट बचे तो आप लोग comment Box में आप लोग बोल सकते हैं, फिर हमने इसका वीडियो बना देंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं, ठीक है। बहुत ही आसानी से आप लोग समझ सकते हैं, बस यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर फोर को देखा था सेम वैसा ही बनेगा, बट यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट ये है कि यहाँ पे ऑर्डर जो है थ्री बाई फोर कर दिया है, ठीक है। पहले कितना था, पहले थ्री बाई थ्री था, ठीक है, जो कि बहुत ही आसान था और छोटा था, लेकिन ये थ्री बाई फोर है तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा मेहनत करने की ज़रूरत है और थोड़ा सा समझने की भी ज़रूरत है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे कह रहा है कि कंस्ट्रक्ट ए मैट्रिक्स यहाँ पे three by four whose elements are given by, ठीक है। थ्री बाई फोर का हमको मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है और उसका एलिमेंट जो है यहाँ पे गिवन है, ठीक है। तो कैसे हम लोग करेंगे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर एक को बनाते हैं, ठीक है, यहाँ पे आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कंस्ट्रक्ट, ठीक है, कंस्ट्रक्ट ए मैट्रिक्स, Three by four. Construct a matrix हमको कितना by four, three by four का हमको कंस्ट्रक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग we know that, यहाँ पे हम लोग जानते हैं we know that, ठीक है, matrix, matrix three by four order is, यानी कि we know that, यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि मैट्रिक्स अगर थ्री बाई फोर ऑर्डर का हो तो वो क्या होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, A one one, A one two, A one three और ए वन फोर। यहाँ पे A two one, A two two, A two three, A two four, यहाँ पे A three one, A three two, A three three और यहाँ पे ए थ्री फोर। चलिए यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये जो हमारा और मैट्रिक्स जो है थ्री बाई फोर ऑर्डर का हो तो वो इस रूप का होगा, यानी कि इस फॉर्म का होगा। तो यहाँ पे हमको कंस्ट्रक्ट करना है थ्री बाई फोर मैट्रिक्स, ठीक है, construct a matrix three by four. अब चलिए यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि अगर मैट्रिक्स थ्री बाई फोर ऑर्डर का हो तो इस रूप का होगा, इतना उसमें एलिमेंट होगा। और ये थ्री बाई फोर क्यों है, हमने आपको पहले ही बताया था, लेकिन थोड़ा सा बता दे रहे हैं। इसमें रो की संख्या जो है हमारा कितना है, थ्री है, ठीक है। रो की संख्या यहाँ पे आर वन, are to और आर थ्री, रो को हम लोग R one, R two, R three से हम लोग दिखाते हैं। कॉलम की संख्या भी हमारा सी वन, इसको सी वन से दिखाते हैं, सी टू, सी थ्री और यहाँ पे सी फोर, यानी कि इस मैट्रिक्स के अंदर रो की संख्या कितनी है, एक दो तीन, कॉलम की संख्या एक दो तीन चार। देखिए इस लाइन को हम लोग रो बोलते हैं और ऊपर से नीचे ऐसे लाइन आता है उसको हम लोग कॉलम बोलते हैं। तो रो की संख्या थ्री है, कॉलम की संख्या फोर है, यानी कि थ्री बाई फोर का ये मैट्रिक्स है कि नहीं है, बिल्कुल है। तो वही हमने लिखा है कि matrix three by four order is इस रूप का हमको होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा एलिमेंट्स इस रूप का दिया हुआ है, हमको क्या करना है कि कंस्ट्रक्ट करना है एक मैट्रिक्स जो इस रूप का होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग कैसे बनाते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन को आप लोग यहाँ पे उतार लीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए क्वेश्चन हमारा क्या दिया हुआ है, ए आई जे बराबर दिया हुआ है वन बटा टू, यहाँ पे माइनस थ्री आई और प्लस जे। देखिए ये जो ये लाइन जो है दो डंटा के बीच में जिसको रखा गया है उसको मोड कहा जाता है, मोड। क्या कहा जाता है, मॉड। ये चीज अपने माइंड में रखिएगा। मॉड का एक खासियत है, क्या खासियत है, खासियत ये है कि अगर मॉड में आप प्लस डालिएगा तो वो प्लस निकलेगा, माइनस डालिएगा तो वो प्लस निकलेगा, यानी कि मॉड जो है हमेशा प्लस देता है, ये याद रखिएगा।
चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, हमको जब थ्री बाई फोर ऑर्डर का मैट्रिक्स जब कंस्ट्रक्ट करेंगे तो जैसे कि क्वेश्चन नंबर फोर हमने बनाया है, हमको ये एक एक चीज़ को निकालना होगा। ए वन वन पहले निकालना होगा, ए वन टू निकाल, ये पूरा का पूरा निकालना होगा, तब जा करके हम इसके जगह पर रखेंगे उसको, तो हमारा थ्री बाई फोर ऑर्डर का मैट्रिक्स निकलेगा। तो चलिए हम लोग बनाते हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट वाले को लेते हैं ए वन वन, तो यहाँ पे वन बाई टू, आई के जगह पे यहाँ पे देखिए तो क्या है वन, जे के जगह पे क्या है वन, यानी कि माइनस थ्री आई के जगह पे हम लोग वन रखेंगे, प्लस जे के जगह पर भी वन रखेंगे, क्योंकि यहाँ आई की जगह पे वन और जे के जगह पे वन दिया हुआ है, इसलिए इसके जगह पे हम लोग वन रखेंगे, ठीक है। कितना आसान है, इसके अंदर हमने इसको उठा के पुट कर दिया, रख दिया, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से जब इसको हल करेंगे तो वन बाई टू यहाँ पे माइनस थ्री हो जाएगा और प्लस वन, इसको जब आप लोग हल कीजिएगा तो वन बाई टू यहाँ पे क्या होगा, माइनस प्लस माइनस थ्री में से वन गया टू, माइनस टू, तो माइनस टू जब हो जाएगा यहाँ पे मॉड के अंदर, तो ये मॉड से जब बाहर देगा तो क्या देगा, बाहर हमने पहले ही बताया है कि मॉड से जब बाहर देता है तो देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे यहीं पे हमने बना बना दे रहे हैं यहाँ पे वन बाई टू और ये मॉड से बाहर माइनस में है तो क्या हुआ, बाहर ये हमेशा प्लस देगा, तो ये टू टू कट के यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे वन आ गया, तो ए वन वन निकल के यहाँ पे हमारा वन आ गया, ठीक है। चलिए अब हम लोग ए वन टू निकालते हैं। हम पहले ही बताए हैं कि ये मॉड के अंदर जब भी निकलेगा तो प्लस देगा, वो माइनस हो चाहे प्लस हो हमेशा प्लस ही देता है। चलिए अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से हम लोग ए वन टू निकालते हैं। तो ए वन टू जब आप लोग निकालिएगा तो इसी पे हमको रखना है, सबको उठा करके इसी पे रखना है। तो एक बटा दो माइनस थ्री के है यहाँ पे, आई के जगह पे यहाँ पे क्या है वन है, तो थ्री गुने वन प्लस जे के जगह पे क्या है यहाँ पे टू है, तो टू। इसको जब आप लोग हल कीजिएगा तो देखिएगा ध्यान से, एक बटा दो माइनस थ्री हो गया और प्लस टू, जब इसको हल कीजिएगा तो एक बटा दो माइनस थ्री और प्लस टू क्या होगा माइनस वन। अब ये मॉड से बाहर देगा तो प्लस वन देगा, क्योंकि हमेशा मॉड प्लस देता है। तो यहाँ पे वन बटा टू गुने वन यानी कि ये वन बटा टू हो गया, तो ए वन टू भी निकल के यहाँ पे हमारा आ गया, ठीक है। ये यहाँ पर था और ये यहाँ पे था, गोल इसलिए घेर रहे हैं क्योंकि बाद में आपको लिखने में आसानी होगा। चलिए ए वन वन निकल गया यहाँ से, ए वन टू निकल गया यहाँ से, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ये तो आप समझ गए कि मोड से बाहर हमेशा प्लस देगा, तो इतना लंबा हम प्रोसेस नहीं करेंगे, ये समझाने के लिए आपको था। और हम लोग शॉर्ट कोड बनाएंगे क्योंकि बोर्ड पे जगह कम है और हमको बनाना भी अधिक है। चलिए अब यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे ए वन टू निकल गया सेकंड वाला, अब ए वन थ्री निकालते हैं। तो ए वन थ्री जब आप लोग निकालिएगा तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या है एक बटा दो और यहाँ पे माइनस थ्री आई, तो माइनस थ्री आई की जगह पे वन है और प्लस जे के जगह पे थ्री है। इसको हल कीजिएगा तो माइनस थ्री और प्लस थ्री जीरो दे देगा, तो जीरो में वन बाई टू से गुना कीजिएगा तो जीरो आ जाएगा, तो ए वन थ्री निकल गया। चलिए ए वन फोर निकालते हैं।
ए वन फोर निकालते हैं तो यहाँ पर one by two minus three गुने आई की जगह पे वन है प्लस जे के जगह पे फोर है, इसको हल कीजिएगा तो यहाँ पे क्या देगा वन बाई टू और माइनस थ्री गुना कीजिएगा तो माइनस थ्री और प्लस फोर यानी कि ये दे देगा वन, तो वन से गुना कीजिएगा तो वन बट गुने वन से कीजिएगा तो वन बाई टू ही रह जाएगा। चलिए ये ये पूरा चारों का चारों निकल गया। अब यहाँ से निकालते हैं तो ए टू वन निकालेंगे तो one by two minus three I की जगह पे क्या है यहाँ पे टू प्लस जे के जगह पे क्या है वन, इसको हल कीजिएगा तो वन बाई टू, इसको हल कीजिएगा माइनस तीन में दो से माइनस छः और प्लस वन यानी कि माइनस पाँच, और माइनस पाँच जब मोड से बाहर जाएगा तो प्लस पाँच देगा, हमने पहले ही आपको बताया है, तो पाँच बटा दो हो जाएगा। ये चीज़ माइंड में रखिएगा, जब भी मोड को हल कीजिएगा जो भी आए वो बाहर देगा हमेशा प्लस, तो तीन दूना छः माइनस छः प्लस वन यानी माइनस पाँच, और माइनस पाँच मोड से बाहर निकलेगा तो प्लस पाँच देगा, इसको हल कीजिएगा तो पाँच बटा दो। चलिए अब यहाँ से ए टू टू निकालते हैं तो एक बटा दो माइनस थ्री गुने, हम इसी पे बैठा रहे हैं सबको, आई की जगह पे क्या है यहाँ पर टू है प्लस जे की जगह पे क्या है टू है, इसको हल कीजिएगा एक बटा दो माइनस तीन दूना छः, माइनस छः में से चार गया माइनस चार, और माइनस चार मोड से बाहर प्लस चार देगा, ये कट गया दो से यानी कि दो आ गया। चलिए ए टू थ्री निकालते हैं तो एक बटा दो माइनस थ्री गुना आई की जगह पर टू है प्लस जे की जगह पर थ्री है, तो यहाँ पे वन बटा दो तीन दूना छः माइनस छः प्लस थ्री यानी कि माइनस थ्री, और मोड से बाहर देगा तो क्या देगा प्लस थ्री यानी कि थ्री बटा दो। आप लोग ये मत सोचिएगा कि सर कितना जल्दी जल्दी बता रहे हैं, आप लोग खुद सोचिए कि बोर्ड पे जगह कम है और वीडियो बड़ा हो जाएगा, इसीलिए हम जल्दी जल्दी बता रहे हैं, ठीक है। आप लोग अगर थोड़ा भी समझने में दिक्कत है तो वीडियो को थोड़ा देर रोकिए, फिर उसको उतारिए, फिर आगे बढ़िए और उसको साथ साथ समझने की कोशिश कीजिए। बहुत ही आसान है। जो यहाँ पे हम लिख रहे हैं एक आई है और एक जे है, और इसको उठा करके हम इसी के अंदर रख रहे हैं, जहाँ आई है वहाँ इधर वाला, जहाँ जे है वहाँ इधर वाला, और इसी को हल कर रहे हैं तो हमारा फाइनल रिजल्ट इधर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ हाथी घोड़ा नहीं है, ठीक है। चलिए ये यहाँ पे टू फोर निकालते हैं, ये वाला ये टू थ्री निकाल लिए हैं तो ये टू फोर निकाल रहा है, ठीक है। ये पारा पारी हमने सब निकाल लिया। चलिए एक बटा दो माइनस थ्री, क्योंकि यहाँ पे माइनस थ्री है, गुने आई के जगह पे हमारा क्या है टू है, प्लस जे के जगह पे क्या है फोर है, इसको हल कीजिएगा तो वन बटा दो, ये तीन दूना छः माइनस छः में चार गया माइनस दो, और माइनस दो जो है इस मोड से इस डंटा से बाहर निकलेगा प्लस दो देगा, ठीक है। तो दो दो कट के ये हो गया वन। चलिए ये हमारा फाइनली पूरा निकल गया। अब इसको निकालते हैं A three one, A three one निकालेंगे तो वन बटा दो माइनस थ्री गुने आई की जगह पर थ्री है प्लस जे के जगह पर वन है, इसको हल कीजिएगा तो एक बटा दो माइनस थ्री थ्री नौ, माइनस नौ में से एक गया प्लस आठ, ठीक है, माइनस आठ, माइनस आठ मोड से बाहर देगा तो प्लस आठ होगा, ये कट गया चार बार में यानी कि चार हो गया। चलिए ए थ्री टू निकालते हैं तो एक बटा दो माइनस थ्री गुने आई के जगह पे थ्री है प्लस जे के जगह पे टू है, इसको हल कीजिएगा वन बटा दो तीन तीन नौ, माइनस नौ में से दो गया माइनस सात, माइनस सात मोड से बाहर निकलेगा तो क्या देगा प्लस सात, तो यहाँ पे आ गया सात बटा दो। चलिए ए थ्री थ्री निकालते हैं तो एक बटा दो माइनस थ्री गुना आई के जगह पे थ्री है प्लस जे के जगह पे क्या है थ्री है, इसको हल कीजिएगा तीन तीन नौ, माइनस नौ में से तीन गया यानी कि माइनस छः, और माइनस छः इस मोड से बाहर निकलेगा तो प्लस छः देगा, तो एक बटा दो गुना छः ये कट गया तीन बार में, तो ये आ गया तीन। चलिए लास्ट हमारा ये वाला निकालते हैं ए थ्री फोर, ये कहाँ से आ रहा है, ए थ्री वन यहाँ है, ए थ्री टू यहाँ है, ए थ्री थ्री यहाँ है और ए फोर थ्री फोर यहाँ है। एक बटा दो माइनस थ्री गुने आई के जगह पे थ्री है प्लस जे के जगह पे फोर है, इसको हल कीजिएगा तो एक बटा दो गुने तीन तीन नौ, माइनस नौ में से चार गया क्या हुआ माइनस पाँच, तो माइनस पाँच मोड से बाहर निकलेगा प्लस पाँच यानी कि पाँच बटा दो। फाइनली यहाँ पे हमने ये पूरा को निकाल लिया, ठीक है। आपने देखा है कि कैसे हमने निकाला। अब यहाँ पे लिखेंगे इसीलिए मैट्रिक्स, यहाँ पे ऑर्डर क्या था three by four, three by four order is क्या निकल के आया हमारा, या फिर construct matrix three by four order is. चलिए अब इसके जगह पे हम लोग बैठाएंगे, ठीक है। जगह नहीं है, थोड़ा सा कम जगह है, इसीलिए ध्यान से देखिएगा, हम लोग छोटा छोटा लिखेंगे। ए वन वन क्या आया था हमारा, वन आया था। ए वन टू यहाँ पे क्या आया था, वन बाई टू आया था। ए वन थ्री यहाँ पे क्या आया था, जीरो आया था। ए वन फोर क्या आया था यहाँ पे, एक बट्टा दो आया था। उसके बाद ए टू वन क्या आया था यहाँ पे, पाँच बटा दो आया था। ए टू टू क्या आया था, दो आया था। ए टू थ्री क्या आया था, थ्री बटा दो। ए टू फोर क्या आया था, वन। ए थ्री वन क्या आया था, थ्री वन देखिए यहाँ पे है तो इसीलिए यहाँ पे लिख रहे हैं, इसी के हिसाब से हम सजा रहे हैं यहाँ पे, ये नहीं कि अपने मन से कहीं भी कुछ लिख दे रहे हैं। ए थ्री वन यहाँ पे क्या आया था, चार, तो यहाँ चार। ए थ्री टू क्या आया था यहाँ पे, सेवन बटा टू। ए थ्री थ्री क्या आया था, तीन। ए थ्री फोर क्या आया था, पाँच बटा दो। और ये फाइनली हो गया आप लोगों का आंसर। तो जो क्वेश्चन आपका कह रहा था कि कंस्ट्रक्ट कीजिए एक मैट्रिक्स थ्री बाई फोर ऑर्डर का, तो हमने यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करके दिखा दिया, ठीक है। आप लोग क्या कीजिए, वीडियो को रोकिए, समझिए, पीछे फिर रिवाइंड कीजिए, नहीं समझ में आए फिर दोहराइए, लेकिन इसको कॉपी पे लिखिए, उसके बाद फिर एक बार वीडियो को देखिए, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, ना समझ में आने की कोई यहाँ पे गारंटी ही नहीं है, ठीक है। करना क्या है, सीधा सीधी हमको थ्री बाई फोर कह रहा है, थ्री बाई फोर का एक मैट्रिक्स लिखे हम। उसके बाद एक एक को क्या किए, जो ये दिया था इसी पे हमने पारा पारी सबको रख के निकालना शुरू किया। उसके बाद जितना ये ए थ्री फोर है पूरा हमने यहाँ पे ए थ्री फोर तक निकाला, ठीक है। उसके बाद हम क्या किए, फिर उसी को इसी पे जहाँ जहाँ ए वन वन था उसके जगह पे यहाँ पे लिख दिए हम जो निकल के आया था। ए वन टू था यहाँ पे वन बाई टू निकल के आया तो उसके जगह पे इसी पे हम लोग बैठा दिए, हमारा मैट्रिक्स थ्री बाई फोर ऑर्डर का निकल के आ गया, ठीक है। सेम प्रोसेस आप लोग कीजिएगा, आपसे भी बनेगा, किसी से भी बनेगा। अब आप लोग दूसरे को भी पढ़ा सकते हैं, दूसरे को भी समझा सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, आपको अपने से बनाना है, सेम ऐसे ही बनेगा, आपको 100% समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दिल से लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।